शबाना आजमी हिंदी सिनेमा की ऐसी मंझी हुई अदाकारा हैं जो खुद को हर अभिनय के अनुरूप उसी सांचे ढल जाती हैं। उन्होंने हिंदी फिल्मों में तरह तरह के रोल अदा किए हैं। वह आज भी फिल्मों में सक्रिय हैं। एक अभिनेत्री होने के साथ साथ शबाना आजमी सामाजिक कार्यों में भी समान रूप से जुड़ी रहती हैं। शबाना आजमी हिंदी सिनेमा के मशहूर लेखक, संगीतकार जावेद अख्तर की पत्नी हैं। पृष्ठभूमि। उनके पिता कैफी आजमी मशहूर शायर और कवि थे। उनकी मां का नाम शौकत आजमी था, जो कि इंडियन थिएटर की आर्टिस्ट थीं। मां से विरासत में मिली अभिनय प्रतिभा को सकारात्मक मोड़ देकर शबाना ने हिंदी फिल्मों में अपने सफर की शुरुआत की। पढ़ाई। शबाना ने अपनी शुरुआती पढ़ाई क्वीन मैरी स्कूल मुंबई से की है। उन्होंने मनोविज्ञान साइकोलॉजी में स्नातक किया है। उन्होंने स्नातक की डिग्री मुंबई के सेंट जेवियर कॉलेज से ली है। शबाना आजमी ने एक्टिंग का course Film and Television Institute of India, Film and Television Institute of India, Pune से किया है। शादी। शबाना आजमी की शादी हिंदी सिनेमा के मशहूर संगीतकार जावेद अख्तर से हुई है। जावेद अख्तर पहले से शादीशुदा थे, लेकिन शबाना के प्यार में उन्होंने अपनी पहली पत्नी हनी ईरानी को तलाक देकर अभिनेत्री शबाना से निकाह कर लिया और उनकी यह जोड़ी आज भी लोग के लिए मिसाल है। करियर। शबाना आजमी ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत वर्ष 1973 में श्याम बेनेगल की फिल्म अंकुर से की थी। इस फिल्म की सफलता ने शबाना आजमी को बॉलीवुड में जगह दिलाने में अहम भूमिका निभाई। अपनी पहली ही फिल्म के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का राष्ट्रीय पुरस्कार हासिल हुआ। फिल्म अंकुर के बाद उन्नीस सौ तिरासी से 1985 तक लगातार तीन सालों तक उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया। अर्थ खंडहर और पार जैसी फिल्मों के लिए उनके अभिनय को राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया। उस दौर में शबाना ने खुद को ग्लैमर्स अभिनेत्रियों की भीड़ से स्वयं को अलग साबित किया। अर्थ निशांत, अंकुर, स्पर्श, मंडी, मासूम, पेस्टन जी में शबाना आजमी ने अपने अभिनय की अमिट छाप दर्शकों पर छोड़ी। अमर अकबर एंथोनी, परवरिश, मैं आज़ाद हूँ जैसी व्यावसायिक फिल्मों में अपने अभिनय के रंग भरकर शबाना आजमी ने दर्शकों के साथ साथ आम दर्शकों के बीच भी अपनी पहुंच बनाए रखी। प्रयोगात्मक सिनेमा के भरण पोषण में उनका योगदान उल्लेखनीय है।
फायर जैसी विवादास्पद फिल्म में शबाना ने बेधड़क होकर अपनी अभिनय प्रतिभा का प्रमाण दिया। वहीं बाल फिल्म मकड़ी में वे चुड़ैल की भूमिका निभाती हुई नजर आई। यदि मासूम में मातृत्व की कोमल भावनाओं को जीवंत किया तो वहीं गॉड मदर में प्रभावशाली महिला डॉन की भूमिका भी निभाकर लोगों को हैरत में डाल दिया। भारतीय सिनेमा जगत की सक्षम अभिनेत्रियों की सूची में शबाना आजमी का नाम सबसे ऊपर आता है। प्रसिद्ध फिल्में अंकुर, अमर अकबर अंथोनी, निशांत, शतरंज के खिलाड़ी, खेल खिलाड़ी का हीरा और पत्थर, परवरिश, किसा कुर्सी का कर्म, आधा दिन आधी रात, स्वामी, देवता, जालिम, अतिथि, स्वर्गनरक, थोड़ी बेवफाई, स्पर्श, अमरदीप, बगुला भगत, अर्थ, एक ही भूल हम पांच, अपने पराये, मासूम, लोग क्या कहेंगे, दूसरी दुल्हन गंगवा, कल्पवृक्ष, पार, कामयाब, द ब्यूटीफुल नाइट, मैं आजाद हूँ, इतिहास, मटरू की बिजली का मंडोला।